Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है जिसका नाम है Woven Words, उसके शॉर्ट स्टोरी सेक्शन में से चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है the luncheon. अब इसको अब लंचियन नहीं पढ़ेंगे, वो गलत होता है प्रोनाउंसिएशन। इसका प्रोनाउंसिएशन है लंचन। अब लंचन क्या होता है? अगर आपने वर्ड सुना है लंच, तो वही होता है लंचन भी। जब दिन का खाना हम खाते तो उसे हम कहते हैं लंच, तो लंचन भी उसी का ही दूसरा वर्ड है। जो दिन का हमारा भोजन है, जो खाना है, लंच होता है, उसी को हम लंचन भी कहते हैं। सो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले let's read about the author. The picture which you could see on my left hand side is Mister William Somerset Maugham. ये इस चैप्टर के ऑथर हैं या राइटर हैं। इनका बर्थ ईयर 1874 में हुआ था और डेथ ईयर 1965 में हुई थी। He is a distinguished British author. ये डिस्टिंग्विश्ड यानी काफ़ी दूसरों से काफ़ी अलग ब्रिटिश ऑथर हैं ये। He was born in Paris. इनका जन्म पेरिस में हुआ था and his childhood was spent in a French speaking society. लेकिन जिनका बचपन है वो कहाँ गुजरा? फ्रेंच बोलने वाली सोसाइटी के बीचों बीच, यानी फ्रेंच जो लैंग्वेज बोलते हैं उन लोगों के बीच इनका बचपन गुजरा। After the death of his father he return to England at the age of 10. इनके फादर की जब डेथ हो गई तो 10 साल की उम्र के बाद ये वापस इंग्लैंड चले गए। He studied at Heidelberg and at Saint Thomas's Hospital, London and qualified as a doctor. तो उन्होंने कहाँ पर अपनी पढ़ाई करी? हीडलबर्ग में। कहाँ पे? सेंट थॉमस हॉस्पिटल में, जो कि लंदन में था। और इन्होंने क्या बन के निकले वहाँ से? एक डॉक्टर बन के निकले। तो बेसिकली एक डॉक्टर हैं जिन जो राइटर भी हैं। But he preferred writing to practising medicine. लेकिन इनका शौक, इनका जो पैशन था वो राइटिंग में था। इनको लिखना बहुत अच्छा लगता था, इसीलिए इन्होंने मेडिसिन प्रैक्टिस नहीं करी, यानी डॉक्टरी अपनी कंटिन्यू नहीं करी और राइटिंग पे फोकस किया। During his long career as a writer, Maugham produced a large number of novels, plays and short stories. तो इनका जो इतना बड़ा करियर था उसमें इन्होंने बहुत सारे नॉवेल्स यानी उपन्यास, प्लेज यानी जो थिएटर में जो ड्रामा वगैरह देखते हैं वो, और Short Stories, ये सब इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लिखे यानी कि प्रोड्यूस करे। Some of his best novels include of, तो जो इनकी कुछ बहुत सारी फेमस नॉवेल्स है जिनमें से जो इनकी जो बेस्ट नॉवेल्स थी वो कौन कौन सी थी? Human Bondage, The Moon and Sixpence and Cakes and Ale. तो ये कुछ तीन इनकी फेमस नॉवेल्स रही बहुत सारी नॉवेल्स में से अंदर, ठीक है।
Now let's begin with the explanation of the chapter. और चैप्टर एक्सप्लेन करने से पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ आपको कि चैप्टर में बेसिकली है क्या। तो बेसिकली ये जो चैप्टर है वो खुद हमारे ऑथर के ऊपर है, विलियम के ऊपर ही है। तो वो अपनी कहानी बताते हैं कि जब मैं आ, मतलब नया नया राइटर बना था तो मेरे पास किसी एक लेडी का लेटर आया मेरे काम को पसंद करते हुए, और उसने मुझसे मिलने की इच्छा रखी, लेकिन मैं उसको मना नहीं कर पाया क्योंकि वो तो लड़की थी। लेडी ने मुझे ऑफ़र किया था कि मुझे आपसे मिलना है, तो मैं मना नहीं कर पाया और मैंने उसको एक बहुत एक्सपेंसिव होटल में, फोयोट्स में, रेस्टोरेंट में, जिसका नाम फोयोट्स था, वहाँ पे उसको इनवाइट कर दिया कि ठीक है आ जाओ लंचन पे, यानी तुम आओ मुझसे मिलो और मैं तुम्हें लंच खिलाऊंगा। और फिर वहाँ पे जब वो लोग आए तो इस लेडी को जब उसने देखा तो ये कोई यंग लेडी नहीं निकली बल्कि फोर्टी इयर्स की लेडी निकली। तो ये थोड़ा सा बेचारा वो हो गया कि अरे मुझे तो लगा कोई यंग लड़की होगी, बट ये तो फोर्टी इयर्स की है। ऑल्दो फोर्टी भी एक बहुत चेरिश्ड एज होती है फीमेल्स के लिए, बट स्टिल उसकी उम्र की नहीं थी। तो उसने सोचा कि अरे यार मैंने तो सोचा था कि कोई यंग गर्ल होगी, बट then ये तो कोई फोर्टी इयर्स की लेडी है। फिर भी उसने उसको बैठा बिठाया और लंच ऑफर करा और हॉस्पिटैलिटी यानी मेहमान नवाजी दिखाई, क्योंकि इसी ने उसको इनवाइट किया था। लेकिन इसने, ये लेडी ने कंटिन्यूअसली उस, उस बहुत सारा एक्सपेंसिव खाना ऑर्डर करती गई, करती गई, करती गई और ये बोलती गई मैं तो सिर्फ एक चीज़ खाती हूँ लंच में, मैं तो सिर्फ एक चीज़ खाती हूँ। एक एक करके इसने बहुत सारी एक्सपेंसिव डिशेज ऑर्डर करी और खाई और वहाँ से चली गई। तो ऑथर की जो उस टाइम की सिचुएशन थी वो बहुत अच्छी नहीं थी, ना कि वो बहुत ज़्यादा रिच थे। तो उन्होंने सोचा कि अब मैं क्या करूं, क्योंकि अब इस लंच में तो मेरा पूरा ही महीने का खर्चा निकल गया और अब मेरे पास पूरा महीना बचा हुआ है, पूरा मंथ मेरे सामने और मेरे पास पैसे ही नहीं है, मैंने इस लंच में सब कुछ इन्वेस्ट कर दिया। फिर 20 साल बाद एक प्ले में ऑथर को वो दिखती है वो लेडी, 20 साल बाद, मतलब पहली बार जब वो मिले होंगे और फिर 20 साल बाद जब वो मिली किसी प्ले में ऑथर को, तो वहाँ वो उसको देख के पहचाने ही नहीं। लेकिन फिर उसने जब ऑथर को इशारा करके बुलाया तो वो गए वहाँ पर और वो शॉक हो गए क्योंकि उस लेडी का वेट 133 केजीज हो गया था, 133 किलो की वो लेडी हो गई थी। तो कहीं ना कहीं ऑथर का वो रिवेंज पूरा हो गया कि कभी एक ज़माने में तूने मुझे गरीब बना दिया था, मुझे भिखारी बना दिया था, ये बोल बोल के कि मैं कुछ नहीं खाती, कुछ नहीं खाती, और सब कुछ मंगा के तूने खाया और आज 133 तेरी, तेरा वेट है। तो somewhere he was very happy कि चलो मेरा रिवेंज, मेरा बदला पूरा हुआ उस लंच का जो 20 साल पहले हुआ था। So this was a short small story, and now listen and now let's read and study the details of the chapter. I caught sight of her at the play and in answer to her beckoning, I went over during the interval and sat beside her.
बेकनिंग का मतलब क्या होता है? To make a signal with a hand to call someone. जब आप हाथ से किसी को इशारा करो, किसी को बुलाओ, बुलाने के लिए, तो आप उसको बेकन कर रहे हो। तो आए कौन है यहाँ पे? आए खुद ऑथर हैं जो अपनी कहानी बता रहे हैं कि मैंने उसको देखा था उस दिन एक प्ले में। बेसिकली ये 20 साल बाद की, अभी प्रेजेंट टाइम की स्टोरी चल रही है कि मैंने ना उसको एक दिन एक प्ले में देखा और फिर जब उसने मुझे बेकनिंग की यानी इशारा करके बुलाया तो मैं उसके पास गया प्ले के इंटरवल के टाइम पे and sat down beside her, और उसके पास जाके मैं बैठ गया। It was long since I had last seen her and if someone had not mentioned her name I hardly think I would have recognized her. तो उधर कहते हैं कि ये बहुत लंबा समय हो गया था, समय हो गया था कि मैंने कभी उसको देखा था, आज मैं उसको समझू 20 साल के बाद देख रहा हूँ। और अगर कोई उसका नाम नहीं लेता, कोई उसका नाम वहाँ पे आवाज़ लगा के उसको बुलाता नहीं, तो शायद मैं उसको पहचान भी नहीं पाता कि वो कौन है, उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता मैं। She addressed me brightly, वो जो लेडी थी उसने मुझे एड्रेस किया ब्राइटली, यानी कॉल्ड एंड टॉक, उसने मुझे बुलाया, मुझ मेरे साथ अच्छे से बैठी, ब्राइटली उसने मुझसे बात करी, अच्छे से उसने मुझसे बात करी वो लेडी ने। कौन कह रहा है ये? ऑथर कह रहे हैं। Well it's many years since we first met. तो ऑथर कहते हैं कि अब बहुत साल हो चुके थे जब हम पहली बार मिले थे। How time does fly, we are none of us getting any younger. Do you remember the first time I saw you? You asked me to the luncheon. तो अब ये लेडी ऑथर से बोलती है कि अरे समय तो देखो जैसे उड़ सा गया, हम दोनों में से अब कोई भी यंग नहीं बचा, यानी हम दोनों में से अब कोई भी जवान नहीं बचा, हम दोनों ही अब बूढ़े हो गए हैं। तुम्हें याद है पहली बार जब मैंने तुम्हें देखा था और तुमने मुझे लंचन के लिए यानी लंच खाने के लिए मुझे इनवाइट किया था? तो ऑथर कहता है did I remember, याद है क्या मुझे, पता नहीं मुझे बुलाया होगा। कि ऑथर को याद है क्योंकि उस टाइम उसके पूरे पैसे खत्म हो गए थे, लेकिन फिर भी वो एक्टिंग करो कह रहा है हाँ अच्छा मुझे याद है क्या, पता नहीं बुलाया होगा, मुझे याद नहीं। It was 20 years ago and I was living in Paris. तो अब ऑथर हम सबसे ये चीज़ कह रहे हैं कि 20 साल पहले की बात है जब मैं पेरिस में रहा करता था। I had a tiny apartment in the Latin Quarter overlooking a cemetery and I was earning barely enough money to keep the body and the soul together. तो ऑथर कहते हैं कि मैं कहाँ पे रहता था पेरिस में, एक लैटिन क्वार्टर करके एक अपार्टमेंट था, एक बिल्डिंग थी, मैं वहाँ पे रहा करता था। ओवरलुकिंग अ सिमेट्री, सिमेट्री का मतलब क्या होता है? अ ग्रेवयार्ड, यानी कि कब्रिस्तान। तो कह रहे हैं जितना एक इंसान की कब्र होती है केवल उतना ही, उतने बराबर का ही मेरा एक कमरा हुआ करता था। उस कमरे में मैं रहता था और मैं सिर्फ इतना ही कमा पाता था कि मैं अपने शरीर को और अपनी आत्मा को एक साथ रख पाऊँ। यानी बेसिकली वो बोलने चाह रहे हैं टू सर्वाइव, सिर्फ इतना ही कमा पाता था कि मैं बस सर्वाइव कर लूँ, जिंदा रख लूँ अपने आप को, इतना ही बहुत कम कमा पाता था मैं।
She had read a book of mine and had written to me about it. तो वो कहते हैं कि वो एक लेडी जो थी ना, उसने मेरी बुक पढ़ी थी, जो मैंने बुक लिखी थी उसने मेरी कोई बुक पढ़ी थी, and had written to me about it, और उस बुक के बारे में उसने मुझे लिखा था, यानी कि एक लेटर, एक पत्र उसने मुझे लिखा था मेरी बुक की तारीफ करते हुए उस लेडी ने। आई आंसर्ड थैंकिंग हर, तो ऑथर कहते हैं मैंने भी उसको आंसर किया, यानी मैंने भी उसको लेटर लिखा और उसको thank you बोला कि thank you, आपने मेरी बुक को बहुत पसंद किया। And presently I received from her another letter saying that she was passing through Paris and would like to have a chat with me. तो ऑथर कहते हैं कि पहला लेटर मेरे बुक को पसंद करने करते हुए उसका आया, फिर मैंने उसको लेटर भेजा thank you बोलते हुए कि thank you, आपने मेरी बुक को पसंद किया। और कहते हैं प्रेजेंटली अभी अभी कुछ टाइम पहले ही, मतलब ये 20 साल पहले की कहानी चल रही है, तो कहते हैं मेरे पास उसने एक और लेटर भेजा और उसने उस लेटर में लिखा कि मैं पेरिस से पास होते हुए यानी गुजरती हुई निकल रही हूँ और मैं चाहती हूँ तुमसे बातचीत करना, तुमसे मिलना, but her time was limited, लेकिन उसके पास समय बहुत लिमिटेड था, बहुत कम टाइम था। And the only free moment she had was the following Thursday. तो उसके पास जो आने वाला थर्सडे था सिर्फ उसी वही दिन फ्री था, उसके अलावा उसके पास कोई दिन फ्री नहीं था। She was spending the morning at the Luxembourg. जब वो थर्सडे को यहाँ पेरिस आएगी अगर, तो वो मॉर्निंग यानी सुबह का समय लग्जमबर्ग में स्पेंड करेगी, यानी कि एक यूरोप में वहीं पे प्लेस है, वहाँ वो गुजारेगी। And would I give her a little luncheon at Feuillot's afterwards? तो ऑथर सोचते हैं कि ठीक है, सुबह तो वो लग्जमबर्ग में गुजारेगी और फिर जब यहाँ आएगी तो मैं उससे दिन में मिल भी लूँगा, तो क्या मैं उसको एक लंचन, एक छोटे से लंच के लिए इनवाइट करूँ लंच में फोयोट्स में, यानी कि एक बहुत महँगे रेस्टोरेंट में, एक बहुत महँगे होटल में, ऐसा ऑथर ने सोचा। Feuillot's is a restaurant at which the French senators eat, and it was so far beyond my means that I had never even thought of going there. Senators का मतलब क्या होता है? द अपर क्लास पीपल, ऊँचे वर्गीय लोग। तो ऑथर बताते हैं कि जो फोयोट्स जो रेस्टोरेंट था वो बहुत महँगा था और वहाँ के जितने भी फ्रेंच के सेनेटर्स थे, फ्रेंच के जो अपर क्लास लोग थे, वो सब वहाँ पे जाते थे और खाना खाते थे। और it was far beyond my means, और बोल रहे थे कि मेरी सोच से भी बहुत दूर था कि कभी मैं फोयोट्स के बारे में सोचूं भी, खाना तो दूर की बात, उसके बारे में सोचना भी मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। बट I was flattered, लेकिन मैं तो फ्लैटर हो गया था भाई, यानी प्लीज्ड बाय द प्रेज, यानी जो प्रेज, जो तारीफ उस औरत ने लेटर में मेरे बारे में की, इतना उसने किया, तो मैं फ्लैटर हो गया, यानी फिसल गया कि भाई एक लड़की इतनी तारीफ कर रही है मेरी। And I was too young to have learned to say no to a woman. और कहता है मैं अभी काफ़ी यंग था, मुझे अभी तक किसी वुमन को नो बोलना ही नहीं आया कि अगर कोई औरत कोई काम मुझसे बोल रही है, मिलने के लिए बोल रही है, तो मैं उसको नो नहीं बोल पाऊंगा, तो मैं उसको मना नहीं कर पाया। Few men, I may add, learn this until they are too old to make it of any consequence to woman what they say. तो इस लाइन का मतलब है कि कुछ आदमी, अगर मैं अपनी बात में ऐड करूं तो, ये चीज़ बहुत जब बूढ़े भी हो जाते हैं, टू ओल्ड, जब बहुत बूढ़े हो जाते हैं तब सीख पाते हैं कि औरतों को मना या नो कैसे किया जाता है। लेकिन जब मना कर देते हैं वो औरतों को तो उसका क्या कॉन्सिक्वेंस, उसका क्या रिजल्ट निकलता है, ये तो फिर वही बता सकते हैं। तो बड़ी हंसी मजाकिया की बात है यहाँ पे। I had 80 francs. अब ऑथर बोलते हैं कि भाई मैंने उसको लंच के लिए इनवाइट तो किया था, लेकिन मैं सोच रहा था कि लंच के लिए इनवाइट करने का तो मैं सोच रहा था, लेकिन मेरे पास पैसे कितने, तो उसने बोला मेरे पास 80 फ्रैंक्स थे, गोल्ड फ्रैंक्स, ये करेंसी होती है फ्रांस की, to last me the rest of the month. और मेरे पास इतने ही पैसे थे कि जो बचा हुआ महीना है बस उसमें मैं अपना गुजारा कर लूँ, बस मेरे पास इतने ही पैसे बचे थे। And a modest luncheon should not cost more than 15। तो मॉडेस्ट का मतलब क्या होता है? नॉर्मल सा, बहुत not so great, यानी इतना कोई वाव या कोई बहुत गजब का लंच नहीं, नॉर्मल लंच, साधारण सा। तो वो सोचता है मेरे पास 80 फ्रैंक्स हैं और अगर मैं बहुत मॉडेस्ट यानी बहुत नॉर्मल सा भी लंच के लिए अगर मैं उसको इनवाइट करता हूँ तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कितने ही लगेंगे, मतलब 15 फ्रैंक से ज़्यादा मुझे नहीं लगेंगे। If I cut out coffee for the next 2 weeks I could manage, manage well enough. तो वो कहता है कि आने वाले 2 हफ्ते तक अगर कॉफ़ी नहीं पीऊँगा तो कुछ पैसे और सेव हो जाएंगे, तो मैनेज हो जाएगा एक नॉर्मल साधारण सा लंच। तो उसने सोचा कि मैं उस लेडी को इन्वाइट कर देता हूँ। I answer that I would meet my friend by correspondence. तो करस्पॉन्डेंस का मतलब क्या होता है? Through a letter. तो इसने भी लेटर के ही थ्रू यानी करस्पॉन्डेंस के थ्रू उसका आंसर किया कि ठीक है मैं अपने फ्रेंड से मिलूंगा, यानी मैं तुमसे मिलने के लिए रेडी हूँ। और कहाँ पे? एट फोयोट्स, वही फोयोट्स रेस्टोरेंट में थर्सडे के दिन एट हाफ पास्ट ट्वेल्व, यानी दिन के साढ़े बारह बजे ट्वेल्व थर्टी पी एम पे हम मिलेंगे फोयोट्स पे। She was not so young as I expected and in appearance imposing rather than attractive. अब फाइनली थर्सडे का दिन आया, वो लोग मिले और जैसे ही ऑथर ने उस लेडी को देखा, उसने देखा कि वो तो इतनी ज़्यादा यंग या जवान तो है ही नहीं। इसने एक्सपेक्ट किया था कि बहुत यंग होगी, लेकिन वो तो वैसे ही निकली नहीं। और अपीयरेंस में देखने वाइज वो इम्पोजिंग थी, यानी काफ़ी ग्रैंड, ऐसी बड़ी लंबी चौड़ी सी दिख रही थी और कोई अट्रैक्टिव नहीं थी कि जिसको देखे किसी इंसान का दिल वो हो जाए कि अरे कितनी ब्यूटीफुल है, ऐसा कुछ नहीं था। She was in fact a woman of 40. In fact उसकी एज कितनी थी? वो फोर्टीज़ की अपनी एज में थी। अ चार्मिंग एज। 40 की जो उम्र होती है लेडीज़ में, एक चार्मिंग, एक अच्छी एज होती है कि जिसमें वो किसी को भी आकर्षित कर सकती है, but not one that excites a sudden and devastating passion at first sight. लेकिन इतनी भी ये 40 की एज यंग नहीं होती कि किसी को भी, अ, एक्साइट कर दे ये एज, या कोई डेवेस्टेटिंग पैशन। डेवेस्टेटिंग का मतलब हेयर गॉर्जियस, यानी कि कोई ऐसे कोई गॉर्जियस पैशन नहीं है कि फर्स्ट साइट की पहली बार में देख के आप बिल्कुल गिरी जाओ कि अरे क्या ब्यूटीफुल लेडी, तो ऐसा कुछ भी नहीं था ऑथर के साथ।
And she gave me the impression of having more teeth, और उसने मतलब ऐसे ऐसे ही ही करके हंस रही थी वो बहुत ज़्यादा अपने दांत शो करके। तो ऑथर कहते हैं कि मेरे को ऐसा इंप्रेशन दिखा रही कि दिखा रही थी कि जैसे इसके पास बहुत सारे दांत थे, क्योंकि ज़बरदस्ती वो ज़्यादा से ज़्यादा हंसने की कोशिश करी थी। जो उसके दांत थे वो वाइट कलर के थे एंड लार्ज, यानी बड़े बड़े दांत थे उसके। And even than were necessary for any practical purpose, यानी वो ऐसे अपने बड़े बड़े सफ़ेद दांत दिखा रही थी कि मतलब जितना नेसेसरी नहीं था, जितनी ज़रूरत भी नहीं थी उतना ज़्यादा दिखा रही थी, यानी ज़रूरत से ज़्यादा हंस रही थी, स्माइल कर रही थी, जबकि वहाँ पे कोई नीड भी नहीं थी। She was talkative, but since she seemed inclined to talk about me, I was prepared to be an attentive listener. तो ऑथर बोलते हैं वो काफ़ी टॉकेटिव थी, काफ़ी बातूनी थी, अच्छी बात कर रही थी, और क्योंकि वो मेरे बारे में टॉक अबाउट मी, क्योंकि वो मेरे बारे में मेरी तारीफ़ कर रही थी, मेरे काम के बुक और बुक के बारे में तारीफ़ कर रही थी, तो मैं एक अटेंटिव लिसनर था, यानी ध्यान से उसकी सब बात सुन रहा था, अदरवाइज उसको कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा था उस लेडी में। I was startled when the bill of fare was brought for the prices were a great deal higher than I anticipated. तो स्टार्टल्ड का मतलब क्या होता है? शॉक्ड, एकदम शॉक में आ जाना। यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है bill of fare. Bill of fare का मतलब होता है आपका मेन्यू कार्ड, जो हम होटल में जाते हैं मेन्यू कार्ड मिलता है ना, वो। एंटिसिपेटेड का मतलब होता है एक्सपेक्टेड, कि जितना मैंने उम्मीद नहीं करी थी मतलब वै, वैसा हो गया। तो ऑथर बोलता है कि मैं शॉक हो गया था जब मेन्यू कार्ड आया और जैसे ही मैंने देखा तो उसमें जो प्राइजेस थे वो बहुत हायर, बहुत ज़्यादा थे एज I anticipated. तो ऑथर कहता है जितना मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं की थी उससे ज़्यादा इतना महंगे प्राइजेस की डिशेस थी वहाँ पे। बट she reassured मी, लेकिन उस लेडी ने मुझे रीअश्योर किया, यानी कि मुझे एक दिलासा टाइप का दिलाया कि मैं ज़्यादा नहीं खाती। तो कहीं ना कहीं मैं थोड़ा, मैं, मेरे मन में थोड़ा शांत हो गया। तो रीअश्योर्ड मी यानी मेरे को थोड़ा उसने सहानुभूति, मतलब एक अश्योरेंस दी कि चिंता मत करो भाई, ऐसा करके। I never eat anything for lunch, she said. तो वो लेडी कहती कि मैं कभी कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं खाती लंचन के लिए, लंच के लिए मैं कुछ नहीं खाती। ओह don't say that, I answered generously. तो ऑथर ने जेनरसली बड़े अच्छे से काइंडली बोला कि अरे ऐसा मत बोलो, अब आए हो तो अब कुछ खाओ भाई। I never eat more than one thing. वो कहती है मैं एक चीज़ से ज़्यादा कभी नहीं खाती। पहले बोली मैं लंच में कुछ नहीं खाती, अब कह रही है कि मैं एक चीज़ से ज़्यादा कुछ नहीं खाती। I think people eat far too much nowadays. तो कहती है मुझे ऐसा लगता है लोग आजकल बहुत ज़्यादा ही खाने लगे। अ लिटिल फिश परहैप्स, कहती है एक थोड़ी सी फिश खा लूँगी मैं या मछली खा लूँगी। I wonder if they have have any salmon. तो कहती है कि अ, मतलब, मतलब मुझे लगता है कि इनके पास सैलमन नाम की फ़िश है कि नहीं है। तो सैलमन क्या होता है? It's a kind of fish, बहुत एक्सपेंसिव फिश होती है जो इस तरीके से उसकी डिश दिखती है। तो वो कहती है कि मैं एक चीज़ से ज़्यादा नहीं खाऊंगी, अगर इनके पास सैलमन नाम की फ़िश है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं।
Well, it was early in the year for salmon and it was not on the bill of fare, but I asked the waiter if there was any. तो ऑथर बोलते हैं कि वो साल का शुरुआती समय था और ये वो टाइम था कि जब सैलमन फिश का सीजन नहीं होता और उनके बिल ऑफ फेयर यानी कि मेन्यू कार्ड पर भी सैलमन के बारे में मेंशन नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने वेटर को बुलाया और उससे पूछा कि भाई आप लोग के पास सैलमन है, आप लोग सर्व करते हो salmon? Yes, a beautiful salmon had just come in. तो वेटर कहते हैं हाँ, एक बहुत अच्छी बहुत स्वादिष्ट सैलमन अभी अभी आई है हमारे पास। It was the first they had had, और ये अभी होटल की पहली ही सैलमन मछली है जो साल की शुरुआत में उनके पास आई है। I ordered it for my guest. तो ऑथर ने उनके लिए, अ, लेडी के लिए ऑर्डर कर दी salmon. The waiter asked her if she would have something while it was being cooked. तो वेटर ने उस लेडी से पूछा कि जब तक आपकी सैलमन कुक होके पक के आ रही है तब तक क्या आप कुछ और लेना पसंद करेंगी? नो, she answered. उसने बोला नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए। I never eat more than one thing. वो कहती नहीं नहीं मैं एक चीज़ से ज़्यादा नहीं खाती, मैंने अपनी फिश ऑर्डर कर दी है। Unless you have a little caviar, I never mind caviar. तो अब कहती है नहीं नहीं मैं एक चीज़ से ज़्यादा कुछ नहीं खाती, लेकिन अगर आपके पास कैवियर नाम की डिश है तो मैं कैवियर कभी माइंड नहीं करूँगी, यानी उसको खाने में मुझे कोई ऐतराज़ नहीं होगा। तो कैवियर, ये जो डिश आप देख रहे हो ये वाली, ये कैवियर है। और कैवियर क्या होता है? Dish made by eggs of fish. तो फिश के अंडों से बनी हुई जो डिश होती है उसको आप कैवियर कहते हैं। ब्लैक कलर के उसके फिश एग्स हैं छोटे-छोटे। तो कहती है भाई जब तक सैलमन नहीं आ रहा, कैवियर अगर है तो मैं खा लूँगी, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। My heart sank a little. अब ऑथर कहते हैं भाई मेरा तो दिल समझो जैसे बैठ ही गया, जैसे उसने एक इतनी एक और महँगी डिश ऑर्डर करी। I knew I could not afford caviar but I could not very well tell her that. तो ऑथर कहते हैं मुझे बहुत अच्छे से पता था कि मैं कैवियर अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, यानी इतनी महँगी डिश नहीं मंगवा पाऊँगा, लेकिन फिर भी मैं उसको मना तो नहीं कर पाया। I told the waiter by all means to bring caviar. फिर भी मैंने वेटर को बोला कि जाओ भाई कैवियर ले आओ। For myself I chose the cheapest dish on the menu and that was a mutton chop. तो ऑथर कहता है अपने लिए पूरे मेन्यू कार्ड में से जो सबसे चीपेस्ट यानी लीस्ट एक्सपेंसिव, जो सबसे सस्ती डिश थी, मैंने वो चूज करी, और वो क्या थी? Mutton chop. तो जो ये मटन चॉप से सबसे सस्ती डिश थी ये ऑर्डर करी ऑथर ने अपने खुद के लिए। I think you are unwise to eat meat, she said. तो अब लेडी क्या बोलती है ऑथर को कि ये अनवाइज है, यानी ये not sensible, यानी समझदारी की बात नहीं है कि तुम मीट मंगवा रहे हो खाने के लिए। I don't know how you can expect to work after eating heavy things like chops. I don't believe in overloading my stomach. तो वो लेडी जो है वो ऑथर से कहती कि मुझे समझ नहीं आता कि तुम इतने हैवी मटन चॉप्स मंगवा के खा रहे हो, तो तुम अभी लंच में इतना हैवी खा के अभी पूरा दिन काम कैसे करोगे? मैं कभी भी अपने पेट को, अपने स्टमक को ओवरलोड नहीं करती, यानी कि एक्स्ट्रा हैवी खाना मैं कभी भी नहीं खाती, पता नहीं तुम कैसे खा रहे हो। Then came the question of drink. फिर भाई ड्रिंक की बात आती कि भाई क्या पिए, खाने का तो ऑर्डर हो गया। I never drink anything for lunch, she said. वो कहती नहीं नहीं नहीं, मैं लंच के लिए कभी भी कुछ भी नहीं पीती। Neither do I, I answered promptly. Promptly यानी कि विदाउट एनी डिले या फिर इमीडिएटली। तो ऑथर ने भी इमीडिएटली बिना कोई रुके हुए बोल दिया नहीं नहीं नहीं, मैं भी भाई कुछ नहीं पीता लंच के लिए, ताकि कहीं वो बोल ना दे भाई। लेकिन लेडी तो लेडी थी भाई, बोले बिना तो सांस में सांस आएगी नहीं उसके। Except white wine, she proceeded as though I had not spoken. तो अभी तक तो ऑथर ने कुछ बोला भी नहीं था, not spoken, लेकिन फिर वो क्या बोलती है, अब मैं कुछ लंच के लिए पीती नहीं, लेकिन अगर वाइट वाइन हो, ये वाली वाइट वाइन जो होती है वो कहती है, कहता है, कहती है कि अगर वाइट वाइन होगी ना तो तो फिर मज़ा ही अलग है। These French white wines are light. ये जो फ्रेंच में मिलने वाली, जो फ्रांस में मिलने वाली जो वाइट वाइन्स होती है काफ़ी लाइट होती है, ये एक तरीके की अल्कोहल होती है। They are wonderful for the digestion, और ये पेट के डाइजेशन के लिए, पाचन के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं, लेडी बोलती है। What would you like, I asked, hospitable still but not exactly effusive. Hospitable का मतलब क्या होता है? फ्रेंडली टू गेस्ट। भाई जब आप मेहमान नवाजी कर रहे हो, थोड़ी फ्रेंडली हो रहे हो अपने मेहमान से, तो आप हॉस्पिटेबल हो। और एफ्यूसिव का मतलब क्या होता है? Not showing excessive pleasure. आप मेहमान नवाजी तो कर रहे हो, उनको ऑफर तो कर रहे हो कि हाँ अच्छा बताओ कौन सी ड्रिंक पियोगी, लेकिन अंदर ही अंदर आपको बहुत ज़्यादा प्लेजरली, बहुत खुशी से उनको इस चीज़ के लिए ऑफर नहीं कर रहे हो। तो इस तरीके से ऑथर ने उससे पूछा कि भाई what would you like to have, कौन सी ड्रिंक पियोगी बताओ। She gave me a bright and amicable flash of her white teeth. Amicable का मतलब क्या होता है? इन अ फ्रेंडली वे। तो उसने बड़ी फ्रेंडली वे में इस तरीके से स्माइल कर दिया कि ओके मैं तो वाइट वाइन ले लूँगी। तो उसने भाई पीने के लिए भी पहले मना किया, फिर अब वाइट वाइन भी पी रही है भाई। My doctor won't let me drink anything but champagne. अब ऑथर को यहाँ पे लगा कि ऐसे स्माइल कर रही तो भाई फ्रेंच वाइट वाइन लेगी। फिर बोलती है ऊपर से, जो मेरे डॉक्टर है ना वो कभी भी मुझे कोई और ड्रिंक पीने को अलाउ नहीं करते, सिर्फ बोलते हैं कि शैम्पेन पियो। अब शैम्पेन बहुत एक्सपेंसिव इस वा, ऐसी वाली ड्रिंक होती है। तो कहती है वाइट वाइन नहीं, मैं शैम्पेन पीऊंगी भाई। I fancy I turned a trifle pale. Trifle pale यानी कि a little bit yellow. Author के सोचते हैं कि भाई मैं मतलब ऑथर का तो समझो चेहरा ही पूरा येलो हो गया, पीला पड़ गया डर के मारे कि अभी शैम्पेन मंगवाएगी, हे भगवान। I ordered half a bottle. फिर भी ऑथर ने आधी बॉटल ऑर्डर करी उसके लिए। I mentioned casually that my doctor had absolutely forbidden me to drink champagne. Forbidden का मतलब not allowed.
यानी परमिशन नहीं दी। तो ऑथर ने बोला कि मैं आधी बॉटल इसलिए मंगवा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे डॉक्टर ने मुझे शैम्पेन पीने के लिए बिल्कुल मना कर दिए, तो सिर्फ तुम्हारे लिए मैं हाफ बॉटल ये मंगवा रहा हूँ। What are you going to drink then? तो वो लेडी कहती फिर तुम क्या पियोगे भाई, मैं शैम्पेन पी रही हूँ, तुम क्या पियोगे? तो वो कहता है वाटर, भैया मैं तो पानी पीऊंगा, सबसे सेफ और सस्ता। मन में उसने ऐसा सोचा, तो उसने बोला water. She ate the caviar and she ate the salmon. फिर उसकी कैवियर नाम की जो डिश थी वो आई, उसने खाई। फिर सैलमन आई उसकी फिश, वो भी उसने खाई। She talked gaily of art and literature and music. Gaily का मतलब क्या होता है? इन अ चेयरफुल वे, बहुत अच्छे से, खुशी से। तो वो खाती भी जा रही थी और बहुत बढ़िया अच्छे से चेयरफुली हैप्पीली आर्ट के बारे में यानी कला के बारे में, लिटरेचर यानी साहित्य के बारे में, म्यूजिक यानी कि संगीत के बारे में बहुत अच्छा डिस्कशन और बातचीत कर रही थी हमारे ऑथर से। But I wondered what the bill would come to. अब वो तो खा रही है, बढ़िया बात करी ऑथर से, लेकिन ऑथर का दिमाग क्या चल रहा है, पता नहीं बिल कितना आएगा, पता नहीं मुझे पैसे कितने पे करने पड़ेंगे। When my mutton chop arrived she took me quite seriously to task. अब जैसे ही मटन चॉप आया, ऑथर ने जो डिश ऑर्डर करी थी, she took me to quite seriously to task, यानी वो बिल्कुल घूर घूर के मुझे देखने लग गई कि भाई तुमने ये इतनी हैवी डिश कैसे ऑर्डर कर दी लंच के टाइम। फिर वो कहती है I see that you are in a habit of eating a heavy luncheon. कहती है कि मैं देख रही हूँ कि तुम्हें ना थोड़ा हैवी भारी खाना खाने की आदत है लंच के लिए। I am sure it's a mistake, और मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि ये तुम्हारी एक बहुत बड़ी गलती है कि तुम हैवी लंच खाते हो। Why don't you follow my example and just eat one thing. फिर वो बोलती है तुम मेरा एग्जाम्पल, तुम मेरा उदाहरण क्यों नहीं फॉलो करते हो और सिर्फ एक चीज़ खाओ मेरे जैसे लंच के लिए। I am sure you would feel ever so much better for it, और तुम्हें, और मैं श्योर हूँ कि तुम्हें बहुत अच्छा फील होगा इतना हल्का फुल्का खाना खा के। अब खुद तो महारानी दो दो डिश खा रही है, ऊपर से शैम्पेन भी पी रही है और कह रही है कि मैं सिर्फ एक डिश खाती हूँ। उसको बेचारे को मटन चॉप भी नहीं खाने दे रही। I am only going to eat one thing, I said as the waiter came again with the bill of fare. फिर वेटर फिर से आता है मेन्यू कार्ड यानी बिल ऑफ फेयर यानी मेन्यू कार्ड लेके कि बताओ और क्या ऑर्डर करना है आपको। तो ऑथर ने इस बार ऑथर ने बोला I am going to eat one thing, मैं सिर्फ एक ही चीज़ खाऊंगा जो मैंने मटन चॉप ऑर्डर करी, मैं बस वही खाऊंगा। She waved him aside with an airy gesture, gesture. Airy यानी हवा में। तो जैसे वेटर आया उसने उसको हवा में ऐसे दूर से ऐसे हाथ दे दिया, इशारा दे दिया कि no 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 I never eat anything for lunch. तो उसने भी बोला नहीं नहीं बस कैवियर सैलमन शैम्पेन हो गया, बस बस अब मैं ज़्यादा नहीं खाऊंगी लंच के लिए, मैं तो सिर्फ इतना ज़्यादा नहीं खाती लंच के लिए, जस्ट अ बाइट, मैं तो सिर्फ एक बाइट, एक निवाला ही खाती हूँ बस। I never want more than that, और मुझे उससे ज़्यादा कभी चाहिए भी नहीं। And I eat that more as an excuse for conversation than anything else. तो कहती है वो ये तो मैं खाती नहीं उतना सब, ये तो वो भी मैं आज फिर भी इसीलिए खा रही हूँ कि भाई मेरे को एक एक्सक्यूज़, एक बहाना चाहिए कॉन्वर्जेशन यानी बातचीत के लिए कि चलो भाई यहाँ पे बैठे हैं तो भाई बैठे भी बात भी करें और कुछ खाएं पिए, सिर्फ उस बहाने के चक्कर में खा रही हूँ, नहीं तो मैं कुछ नहीं खाती, मैं तो सिर्फ एक बाइट खाती हूँ।
I couldn't possibly eat anything more, और मैं तो कुछ ज़्यादा खा ही नहीं पाती, यानी I couldn't possibly eat, मैं तो खा ही नहीं पाती, मेरे को तो इतनी कैपेसिटी नहीं है भाई मेरी। Unless they had some of those giant asparagus. तो वो कहती भाई कुछ नहीं खाती हूँ, ये नहीं करती वो नहीं करती, लेकिन अगर इनके पास वो जायंट, वो बड़े बड़े जो एस्परागस होते हैं, अगर वो हों तो फिर बात कुछ और ही है। तो एस्परागस का क्या मतलब होता है? अ काइंड ऑफ वेजिटेबल, एक तरीके की वेजिटेबल, एक सब्जी होती है जो इस तरीके से दिखती है, and it is very expensive, बहुत महँगी है। I should be sorry to leave Paris without having some of them. तो वो कहती है कि मैं बहुत सॉरी फील करूँगी, मुझे बहुत बुरा लगेगा कि अगर मैं पेरिस से ऐसे ही चली जाऊँ बिना एस्परागस खाए, क्योंकि वो फ्रेंच एस्परागस यहीं मिलता है, तो मैं एस्परागस खाऊँगी। My heart सैंक. अब ये चीज़ सोच के ऑथर का दिल फिर से बैठ गया कि भैया अब इसको एस्परागस भी खाना है। I had seen them in the shops and I knew that they were horribly expensive. तो ऑथर कहता है, सोचता है कि मैंने इन एस्परागस को शॉप्स पे या दुकानों पे रखी हुई देखा है और मुझे पता है कि बहुत ख़तरनाक एक्सपेंसिव, महँगे होते हैं ये एस्परागस नाम की सब्ज़ी। My mouth had often watered at the sight of them. कहता है जब भी मैंने देखा है, मतलब ऐसा सोचता है कि जब भी मैं साइट यानी देखता था एस्परागस को तो मेरे मुंह में जैसे कि पानी आ जाता था, ये इतनी डिलीशियस लगती थी सब्ज़ी। Madam wants to know if you have any of those giant asparagus. I asked the waiter. तो वेटर से बोलता है कि भाई मैडम जानना चाहती है कि अगर आपके पास वो जायंट, वो बड़े-बड़े एस्परागस हैं क्या, तो आप बताइए भाई, मैडम को बताइए। I tried with all my might to will him to say no. Might का मतलब क्या होता है? Expression of request. तो ऑथर बता रहे हैं हमें कि मैंने पूरा चेहरे का ऐसे एक्सप्रेशन बना दिया था वेटर को देखते वक्त कि तू ना ही बोल दे कि नहीं है तुम्हारे पास asparagus. A happy smile spread over his broad priest like face and he assured me that they had some so large, so splendid, so tender that it was a marvel. तो जब मैंने उसको ऐसे रिक्वेस्ट बड़ी नज़रों से देखा तो उसने तो मतलब को बोल, बल्कि उसने मना करने की बजाय एक बड़ी सी ब्रॉड एक अच्छी सी स्माइल दे दी, जैसे कि कोई पंडित स्माइल दे रहा है मंदिर का, वैसे स्माइल दे दी उसने। और उसने अश्योर किया, यानी हमको यकीन दिलाया कि हाँ हाँ हमारे पास है वो बड़े बड़े एस्परागस जो होते हैं वो है हमारे पास, सो स्प्लेंडेड, और वो जो एस्परागस है वो स्प्लेंडेड है, इतने एक्सीलेंट क्वालिटी के हैं, सो टेंडर यानी इतने सॉफ्ट हैं खाने में, that it would be a marvel, कि वो आपको एक मार्वलस चीज़ दिखेगी। मार्वल यानी मार्वलस यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लगेगा आपको खाने में, है हमारे पास। I am not in the least hungry, my guest sighed, but if you insist I don't mind having some asparagus.
तो अब वो लेडी बोलती है कि भाई मैं अभी ज़्यादा भूखी तो नहीं हूँ, मुझे कोई इतनी कोई भूख नहीं लगी, लेकिन क्योंकि अब आप इतना इंसिस्ट यानी इतना मुझे फोर्स कर रहे हो, इतना मुझे फोर्स ही कर रहे हो कि खाओ, तो ठीक है भाई मैं एस्परागस खा लूँगी। मोहतरमा खाएँगे एस्परागस भाई, इतना खाने के बाद भी उनके शांति नहीं मिली, एस्परागस खाएँगे। I ordered them, तो ऑथर ने ऑर्डर कर दिया asparagus. Aren't you going to have any? तो वो पूछती ऑथर से, तुम खाओगे एस्परागस, तुम नहीं खाओगे क्या? No, I never eat asparagus. वो कहते हैं नहीं नहीं, मैं एस्परागस कभी भी नहीं खाता। I know there are people who don't like them. The fact is you ruin your palate palate by all the meat you eat. तो वो कहती है कि हाँ मुझे पता है बहुत से लोग होते हैं जिनको एस्परागस का टेस्ट नहीं पसंद, लेकिन फैक्ट यानी सच्चाई तो ये है कि you ruin, ruin यानी डिस्ट्रॉय, तुम लोग बर्बाद कर देते हो अपना palate by all the meat you eat. तो वो कहती पैलेट क्या होता है, अगर हिंदी में बताऊं तो मुंह के अंदर जो तालू होता है उसको पैलेट कहते हैं, यानी the roof of the mouth, मुंह के अंदर जो ऊपर का एरिया होता है वो रूफ होता है। तो उसके बोलने का मतलब ये था कि तुम लोग क्या करते हो, इतना मीट इतना हेवी खा के अपने मुंह का टेस्ट खराब कर देते हो और फिर अच्छे अच्छे एस्परागस जैसी चीज़ों को नहीं खाते हो। We waited for the asparagus to be cooked. Panic seized me. Seized का मतलब क्या होता है? होल्ड फॉर समथिंग। जब किसी को कोई चीज़ जकड़ लेती है तो उसे हम कहते हैं सीज करना। तो वो वो बताता है ऑथर, ऑथर हम सबको बता रहा है कि हम लोगों ने वेट किया कि भाई एस्परागस कुक हो गए, पक के आए हमारे पास, और तब तक पैनिक यानी घबराहट में, घबराहट ने पूरी तरीके से सीज कर लिया था, यानी हमारे ऑथर को जकड़ लिया था, क्योंकि उसको समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं बिल कैसे पे करूँगा। It was not a question now how much money I should have left over for the rest of the month, but whether I had enough to pay the bill. तो ऑथर बताता है कि अब ये क्वेश्चन नहीं था, अब सवाल ये नहीं था कि कितना पैसा मेरे पास बचेगा कि मैं अपना बचा हुआ महीने का खर्चा निकाल दूं। अब सवाल ये आ गया था कि अब मैं यहाँ का बिल कैसे पे करूं, इतने पैसे भी होंगे कि नहीं होंगे मेरे पास। It would be mortifying to find myself ten francs short and be obliged to borrow from my guest. I could not bring myself to do that. तो मॉर्टिफाइंग का मतलब क्या होता है? कॉजिंग शेम, जब आप किसी को, जब आपको शर्म आने लगे, ठीक है। ऑब्लाइज्ड का मतलब क्या होता है? To ask for a favour, जब आप किसी से फेवर या मदद मांगते हो तो उसे हम ऑब्लाइज, ऑब्लाइज कहते हैं। तो ऑथर बोलता है कि ये मेरे लिए बहुत शर्म की बात होगी कि अगर मेरे पास टेन फ्रैंक्स या दस सिक्के कम पड़ जाएं और फिर मैं बोरो यानी कि उधार मांगू मेरी गेस्ट से ही, तो मेरे लिए बहुत शर्म की बात होगी और मैं अपने आप को ये चीज़ करने नहीं दे सकता कि मैं उससे पैसे मांगू, जबकि मैंने ही उसको लंच पे इनवाइट किया है।
I knew exactly how much I had and if the bill came to me, I made up my mind that I would put my hand in my pocket and with a dramatic cry start up and say it had been picked. Picked का मतलब क्या होता है? रॉब्ड, यानी कोई चीज़ जब चोरी हो गई आपकी। तो ऑथर सोचता है कि अब मुझे पता चल गया था कि मुझे क्या करना है। ऑथर ने सोचा कि अगर मेरे पास बिल आएगा और मेरे पास पैसे कम पड़ गए तो मैं अपना हाथ अपने पॉकेट में डालूँगा और ऐसा ड्रामा करूँगा और रोने लग जाऊँगा कि अरे अरे my pocket has been picked, यानी किसी ने मेरा वॉलेट, मेरे पैसे चुरा लिए। Of course it would be awkward if she had no money enough either to pay the bill. तो ऑथर बोलता है हाँ ये बात मेरे लिए और भी ऑकवर्ड और भी अजीब हो जाएगी कि अगर मैंने ये पूरा ड्रामा नाटक किया और फिर उस लेडी ने भी बोला कि अरे मेरे पास भी पैसे नहीं है, तो मेरे लिए और ऑकवर्ड हो जाएगा कि अब मेरे पास भी पैसे नहीं है, उसके पास भी पैसे नहीं है। Then the only thing would be to leave my watch and say that I would come back to pay the bill later. तो उसने सोचा था कि अगर ऐसा ड्रामा करने के बाद इस लेडी ने भी बोला कि मेरे पास पैसे नहीं है, तो फिर मैं एक ही चीज़ करूँगा, मैं अपनी घड़ी गिरवी रख दूंगा यहाँ पे और बोल दूंगा कि भाई मेरी घड़ी रख लो और जब मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो मैं आपको आके आपका बिल पे करके अपनी घड़ी ले जाऊँगा आपसे। तो ऑथर ने ऐसा सोच लिया था कि अगर बिल ज़्यादा आएगा तो मैं अब ऐसा करूँगा। The asparagus appeared, और अब फाइनली एस्पैरागस नाम की जो डिश थी वो अब उनके टेबल पे आ गई। They were enormous, succulent and appetising. तो जो एस्पैरागस की जो डिश थी बहुत इनॉर्मस थी, बड़े बड़े एस्पैरागस थे, सक्यूलेंट थी यानी जूसी एंड टेस्टी। सब दिखाई पड़ रहा था कि बहुत जूसी बहुत टेस्टी डिश है और एपेटाइजिंग दिख रही थी, यानी माउथ वाटरिंग। ऑथर के मुंह में पानी आ रहा था खाने के लिए, लेकिन अब क्या करे, उसने तो बोल दिया था कि मैं तो एस्पैरागस कभी नहीं खाता। The smell of the melted butter tickled my nostrils. और जो एस्पैरागस के ऊपर बटर मेल्ट हो रहा था, जो उसकी खुशबू थी, वो उसके नॉस्ट्रल्स यानी नाक के छेदों में जैसे टिकल कर रही थी, गुदगुदी कर रही थी और उसको बहुत इच्छा हो रही थी कि वो एस्पैरागस खा ले। As the nostrils of Jehovah were tickled by the burnt offerings of the virtuous Semites. अब जो वो जोहोवा कौन थे? One of the gods of the Jewish community, Jew community. तो जो ज्यू थे, जो यहूदी लोग थे, उनके भगवानों में से कोई एक भगवान थे जिनका नाम था जोहोवा, और उसको सेमाइट्स, सेमाइट्स यानी कि सेमेंटिक पीपल, जो बहुत अच्छे लोग होते थे, वो ऑफरिंग्स देते थे, यानी कि प्रसाद चढ़ाते थे। और क्या बर्न्ड ऑफरिंग्स, यानी कि अच्छा गरम गरम, बर्न्ड यानी गरम गरम प्रसाद चढ़ावा चढ़ाते थे जोहोवा नाम के भगवान को। और वर्चुअस का मतलब क्या होता है? शोइंग गुड मॉरल्स, तो अच्छे मॉरल्स दिखाने वाले जो है सेमाइट्स लोग थे। तो ऑथर यहाँ पे बोलते हैं कि मेरे नाक में मेल्टेड बटर की खुशबू इस तरीके से आ रही थी जैसे जोहोवा के नाक के नॉस्ट्रल्स में आती होगी जब बहुत अच्छे मॉरल्स के जो सेमेटिक लोग थे उनको गरम गरम ऑफरिंग्स यानी प्रसाद चढ़ाते थे, तो उनके नाक में भी खुजली होती होगी कि जल्दी से मैं ये चीज़ खाऊं। तो वैसे ही इचिंग और टिकलिंग मेरे नॉस्ट्रल्स में भी, मेरे नाक के छेदों में भी हो रही थी कि जब मैंने वो मेल्टेड बटर की खुशबू सूंघी।
I watched the abandoned woman thrust them down her throat in large voluptuous mouthfuls, and in my polite way I discoursed on the condition of the drama in the Balkans. At last she finished. तो ऑथर कहता है, सबसे पहले अबैंडन्ड का मीनिंग देखते हैं। अबैंडन्ड का मतलब होता है अलोन, अकेले ही। और थ्रस्ट का मतलब क्या होता है? पुश सडनली। जब आपके गले के नीचे आपको किसी कोई कुछ खा रहा है और गले के नीचे उनका खाना जाते हुए आपको दिख रहा है कि गोप गोप करके जब खाते हो वो, तो that is thrust. वो लम्शियस माउथफुल्स मतलब इन अ प्लेजरली मैनर, जब आप खाते हो एंड you are like enjoying, बढ़िया आपको खाना बहुत अच्छा लग रहा है, तो वो सिचुएशन वॉलम्शियस होती है। तो ऑथर कहता है कि मैंने अकेले ही उस लेडी को पूरा एस्परागस खाते हुए देखा और वो थ्रस्ट करी थी, पूरा मुंह भर के बिल्कुल खाती जा रही थी और उसके गले से पूरा एस्परागस उतरता जा रहा था और वो इतना प्लेजर में इतना आराम से इंजॉय करके उसने खाया। और जब वो खा रही थी तो जो ड्रामा है जिसका नाम बाल्कन्स है, अम, उसके बारे में, उस ड्रामा के बारे में तब तक मैं उससे डिस्कस कर रहा था, बातें कर रहा था। डिस्कोर्स यानी कि स्पीक अबाउट द टॉपिक। तो मैं इस ये टॉपिक पे ड्रामा और बाल्कन्स का जो वो, अ, कैरेक्टर था, इन सब के बारे में मैं बात कर रहा था। और मैं बात करते करते देख रहा था कि बड़े आराम से घोप घोप करके पूरा खाती जा रही है वो अकेले, और आखिरी में उसने पूरा एस्परागस फिनिश कर दिया, ख़त्म कर दिया। कॉफ़ी I said. और फिर आखिरी में ऑथर ने उससे पूछा, कॉफ़ी, कॉफ़ी पियोगी? Yes, just an ice cream and coffee, she said, she answered. तो वो कहती है हाँ हाँ बस आइसक्रीम खाऊंगी और कॉफ़ी। अब पूछा उससे कॉफ़ी के लिए, कह रही नहीं मैं तो कॉफ़ी और आइसक्रीम दोनों खाऊंगी। I was past caring now. I was past caring now का मतलब अब तो मैंने केयर करना, ऑथर बोल रहे अब तो मैंने केयर करना छोड़ ही दी थी कि क्या बिल आएगा देखें, देखा जाएगा, अब तो मैंने दिमाग पर टेंशन लेना ही छोड़ दी। So I ordered coffee for myself and ice cream and a coffee for her. तो कहता है इसलिए मैंने अपने लिए कॉफ़ी ऑर्डर करी और उसके लिए एक आइसक्रीम और एक कॉफ़ी दोनों ऑर्डर करी। You know there is one thing I thoroughly believe in, she said as she ate the ice cream. तो जो उसने बोला ऑथर को, लेडी ने, तुम्हें पता है एक चीज़ इस दुनिया में ऐसी है जिसमें मैं बहुत ज़्यादा यकीन रखती हूँ। और आइसक्रीम खाते खाते वो बोलने लगी ऑथर को और कहती है one should always get up from a meal feeling one could eat a little more. तो वो, वो बोलती है कि एक इंसान को इतना खा लेना चाहिए, इतना खाना चाहिए कि थोड़ा और कुछ खाने की जगह पेट में बनी रहे। जैसे मैंने इतना सब कुछ अभी हेल्दी खाया, अब देखो मैं कॉफ़ी भी खा रही हूँ, आइसक्रीम भी पी रही हूँ, मतलब कॉफ़ी पी रही हूँ, आइसक्रीम खा रही हूँ, सब। तो उसके कहने का मतलब था कि एक आदमी इतना तो इतना खाए कि थोड़ा और कुछ खाने की जगह उसके पेट में बनी रहे। बोलने का मतलब था उसके कि तुमने इतना हैवी मटन चॉप खा लिया है तो अब तुम्हारे पेट में आइसक्रीम खाने की जगह नहीं है, सिर्फ कॉफ़ी पी रहे हो तुम।
Are you still hungry? तो अब ऑथर पूछता भाई और भूखी हो क्या, लाइक और कुछ खाना है? I asked faintly, तो ऑथर ने उससे फेंटली पूछा, यानी स्लाइटली, बहुत आराम से, बहुत कैजुअली पूछा कि आर यू हंग्री, और कुछ खाना है जो ऐसे बोल रही हो कि अभी और भूखी हो क्या? Oh no, I am not hungry, you see I don't eat luncheon. कहती नहीं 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 नहीं, मैं भूखी नहीं हूँ, मैं तो ऐसी ही बोल रही थी, मैं तो लंच खाती ही नहीं हूँ। महारानी कह रही है मैं अब लंच खाती नहीं हूँ, इतना खा के बैठ गई। I have a cup of coffee in the morning and then dinner, but I never eat more than one thing for luncheon. I am speaking for you. तो कहती है वो, मेरा तो डेली का रूटीन ये है कि मैं तो सुबह उठती हूँ, एक कप कॉफ़ी पीती हूँ और फिर डायरेक्ट डिनर यानी रात का खाना खाती हूँ। इस बीच में मैं लंच खाती ही नहीं हूँ बिल्कुल भी। मैं तो तुम्हारे लिए कह रही थी कि लाइट खाओ ताकि मेरे जैसे आइसक्रीम खाने की भी पेट में तुम्हारे जगह रहे। ओह आई सी। तो ऑथर कहते हैं ओके अच्छा अच्छा ठीक है भाई, अपना ज्ञान अपने पास रखो, इतना खा रही हो। Then a terrible thing happened. While we were waiting for the coffee, the head waiter with an ingratiating smile on his false face came up to us bearing a large basket full of huge peaches. Peaches क्या होते हैं? पीचेस होते हैं आड़ू। ये जो फ्रूट होता है इसको आड़ू पीचेस कहते हैं। इनग्रेशिएटिंग का मतलब क्या होता है? इंटेंडेड टू गेन अप्रूवल। जब आप अपने चेहरे पे ऐसे इनग्रेशिएटिंग स्माइल लेके किसी के पास जाते हो, जैसे वेटर, ऑथर और इस लेडी के पास आया, तो चेहरे पे ऐसा एक्सप्रेशन बना के लाते हो कि आप कोई चीज़ ऑफर करने जा रहे हो और आप ऐसे झूठी मूठी स्माइल दिखा रहे हो और आप चाह रहे हो कि सामने वाला हाँ ही बोल दे कि हाँ हाँ हम खाएँगे दे दो वो चीज़। तो जब तक कॉफ़ी आए आए, वो आइसक्रीम तो आ गई, कॉफ़ी नहीं आई थी, तो जब तक कॉफ़ी आए आए एक बहुत टेरेबल, एक बहुत ही भयानक चीज़ हुई। जब तक वो लोग वेट कर रहे थे कि भाई कॉफ़ी आए, जो उनका हेड वेटर था वो आया और अपने चेहरे पे इनग्रेशिएटिंग स्माइल लेके आया कि ऐसे करके कि, और अपना फॉल्स फेस ऐसे झूठी चेहरे पे झूठी स्माइल लेके आ गया और एक बड़ा सा बास्केट लेके आया जो किससे भरी हुई थी? पीचेस से, आड़ुओं से। They had the blush of an innocent girl. Blush यानी पिंक पिंक जो ब्लश होता है ना यंग गर्ल्स के फेस पे, उसको ब्लश कहते हैं। तो ऑथर कहते हैं जैसे यंग गर्ल्स के फेस पे वो पिंक पिंक ब्लश होता है, वैसे ही इन आड़ुओं के ऊपर वो पिंक पिंक ब्लश था, वो इतने फ्रेश थे। They had the rich tone of an Italian landscape. और जैसे इटली का लैंडस्केप होता है, आप, आप आसमान देखो तो उसे पिंक आसमान दिखता है, वैसे इटली के बेस्ट क्वालिटी के ये पीचेस थे। But surely peaches were not in the in season then. तो ऑथर सोचते हैं यार ये पीचेस लेके आया है हमारे पास, ये पीचेस का तो सीजन है नहीं, अभी मौसम नहीं है। Lord knew what the what they cost. तो ऑथर सोचता है पता नहीं भगवान जाने पता नहीं क्या इसका कॉस्ट होगा, क्योंकि कोई चीज़ जब आपको ऑफ सीजन मिलती है यानी सीजन की नहीं होती, जैसे आम का सीजन अभी है तो इतने सस्ते मिल जाएँगे, लेकिन अगर आम का सीजन नहीं है तो महँगे मिलेंगे। तो उसने वही चीज़ सोची कि पता नहीं सीजन नहीं है पीचेस का तो कितने कॉस्ट होगी इनकी।
I knew too a little later for my guest going on with her conversation absent mindedly took one. तो अभी ऑथर ये सोच ही रहा था कि भाई पता नहीं क्या कॉस्ट होगा। फिर ऑथर कहता है हाँ I knew to, फिर मुझे भी पता चल गया कि क्या कॉस्ट है इन पीचेस का। अ लिटिल लेटर, जल्द ही मुझे भी पता चल गया कि इन पीचेस का क्या कॉस्ट होगा। क्यों? क्योंकि जो मेरी गेस्ट है, जो ये लेडी है, इसने कॉन्वर्जेशन करते वक्त यानी मुझसे बातचीत करते वक्त एब्सेंट माइंडेडली यानी बिना नोटिस करे, बिना ध्यान दिए ऐसी बात करते करते एक आध पीच उठा लिया खाने के लिए, और एक उठाया, सॉरी एक आध नहीं एक उठाया उसने। तो कहता है कि उसने एक पीच बात करते करते नॉर्मली ऐसे उठा लिया खाते खाते। तो भाई अब जब उसने उठा ही लिया तो अब मुझे भी पता चल ही जाएगा ना कि क्या कॉस्ट है, क्योंकि मुझे बिल पे करना है इसके पीच का। You see, you have filled your stomach with a lot of meat, my one miserable little chop, and you can't eat anything more. तो अब ये मज़े लेते हुए हँसते हुए लेडी ऑथर को बोलती है कि देखो तुमने देखो अपना पेट कितना भर लिया है वो मीट मटन चॉप्स खा के, कि अब तुम मिजरेबल का मतलब क्या होता है, अनहैप्पी, कि अब बेचारे चॉप यानी जो तुम्हारे पेट में मटन चॉप्स पड़े अब वो पीच नहीं खा सकते, और देखो तुम तो पीच खा नहीं पा रहे। But I have just had a snack and I shall enjoy a peach. कहती है और देखो मुझे देखो, मैंने तो सिर्फ स्नैक्स खाया है और अब मैं ये इतना रसीला इतना जूसी पीच जो है एंजॉय करूँगी और खाऊँगी। तो अभी फालतू की बातें कर रही है हमारे ऑथर से और बिल बढ़ाती जा रही है बस। The bill came and when I paid it I found that I had only enough for a quite inadequate tip. Finally पेट पूजा हो गई, लंचन हो गया एंड बिल आया, और जैसे ही बिल पे किया ऑथर ने तो उसने देखा कि जितने पैसे थे उसमें से ही पूरा बिल हो गया, कोई वॉच वगैरह उसको गिरवी नहीं रखनी पड़ी होटल में। और जो टिप देनी थी वेटर को, वेटर को टिप भी देनी पड़ती थी ना, वो ऑथर के पास इनएडिक्वेट थी, यानी इनसफिशिएंट थी, यानी काफ़ी नहीं थी, जितनी देनी चाहिए उतनी टिप नहीं थी, थोड़े ही पैसे बचे थे तो जितने थे उसने वो टिप में दे दिए। Her eyes rested for an instant on the 3 francs I left for the waiter, and I knew that she thought me mean. Instant मतलब for a moment, एक सेकंड के लिए। तो ऑथर बोलते हैं जब मैंने 3 फ्रैंक्स, जब मैंने 3 फ्रैंक्स वहाँ टेबल पे ऑथर, अ, टेबल पे वेटर के लिए रखे टिप देने के लिए, तो एक सेकंड के लिए उसकी आँखें में से 3 फ्रैंक्स पे देखने लगी कि पता नहीं कितना कम टिप दे रहा है भाई और कितना मीन इंसान है। तो ऑथर सोचते हैं कि वो सोच रही होगी मेरे बारे में कि कितना मीन यानी कितना मतलबी हूँ मैं कि सिर्फ 3 फ्रैंक्स रख रहा हूँ टिप के लिए वेटर के लिए, बट इसको कौन बताया है कि पूरा बिल में पे कर दिया, सिर्फ बचे ही 3 फ्रैंक्स हैं। But when I walked out of the restaurant I had the whole month before me and not a penny in my pocket. तो ऑथर बोलते हैं जब मैं रेस्टोरेंट के बाहर आया तो मेरे सामने पूरा बचा हुआ महीना था जिसका मुझे खर्चा चलाना था, और मैंने क्योंकि पूरा इस लंचन में पैसे बर्बाद कर दिए अपने इस बेवकूफ़ लेडी के ऊपर, और अब मेरे पॉकेट में एक पेनी यानी एक सिक्का, एक अठन्नी भी नहीं बची कि मैं पूरा महीना कैसे निकालूँगा।
Follow my example, she said, she said as we shook hands and never eat more, more than one thing for luncheon. तो बस वो जा रही है वो अपने घर, तो वो कहती है उसको फॉलो माय एग्जाम्पल, ऑथर को कहती है तुम ना मेरा एग्जाम्पल, मेरा उदाहरण फॉलो करो और कभी भी एक चीज़ से ज़्यादा लंच में मत खाना, जबकि महारानी तीन चार चीज़ें निपटा के अभी आई है अंदर से। चलिए हमेशा ना एक चीज़ खाना लंच के लिए, कभी ज़्यादा चीज़ें मत खाना। और उन दोनों ने शुक हैंड्स, यानी दोनों ने हाथ मिलाए, गुड बाय बोला। I will do better than that, I retorted. तो ऑथर रिटॉर्ट करते हुए, रिटॉर्टेड यानी say something in a sharp and witty manner. कोई चीज़ आप बहुत शार्प, बहुत तीखी तरीके से और मजाक के वे में भी बोल रहे हो तो उसको आप रिटॉर्टेड कहते हैं। तो ऑथर बोलता है हाँ हाँ बिल्कुल करूंगा मैं ऐसा, एक ही चीज़ खाऊंगा लंच में। I eat nothing for dinner tonight, और आज रात को डिनर में तो मैं कुछ भी ही नहीं खाऊंगा। तो मन में सोचता है तुम्हारी बदौलत आज तो मैं डिनर में भी कुछ नहीं खा पाऊंगा क्योंकि पैसे ही नहीं बचे। Humorist, she cried gaily, jumping into a cab. You, you're quite a humorist. तो ह्यूमोरिस्ट का मतलब क्या होता है? अ पर्सन, अ ह्यूमरस और अ फनी पर्सन। तो एक ऐसा इंसान जो बहुत मजाकिया है, जो फनी बातें करता है। गेली का मतलब चीयरफुली यानी अच्छे से, हैप्पीली। तो बड़ी खुशी खुशी अपनी कैब में यानी कि अपनी टैक्सी में बैठते हुए बोलती है ह्यूमोरिस्ट हो तुम, तुम बिल्कुल ह्यूमोरिस्ट हो यानी बहुत मजाकिया हो तुम। और ऐसे करके वो अपनी कैब यानी अपनी टैक्सी में बैठ के चली गई। But I have had my revenge at last. अब ऑथर, अब यहाँ से जो स्टोरी आ रही है अब वो आ रही है बीस साल बाद की, यानी अब प्रेजेंट टाइम, अब जो ये प्रेजेंट टाइम चल रहा है उसकी स्टोरी बता रहे हैं ऑथर। अब तक ऑथर ने बताया था कि बीस साल पहले वो लोग कैसे मिले थे, अब आज बीस साल बाद ऑथर उसको किसी प्ले में देख रहे हैं, उसने जो उसको बेकन करके बुलाया था वो। तो ऑथर कहता है फाइनली मेरा रिवेंज यानी मेरा बदला आज पूरा हुआ भाई, उस लेडी ने जो मेरे साथ किया था। I do not believe that I am a vindictive man. Vindictive का मतलब क्या होता है? Having a strong desire for revenge. जब किसी इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा डिज़ायर इच्छा होती है कि मुझे तो उससे रिवेंज लेना है यानी बदला लेना है, तो वो विंडिक्टिव आदमी होता है। तो ऑथर कहता है कि आज मेरा बदला पूरा पूरा हुआ, मैं एक विंडिक्टिव आदमी नहीं हूँ, यानी मैं कभी भी ऐसा नहीं हूँ कि मुझे किसी से बदला लेना चाहिए। But when the immortal gods take a take a hand in the matter, it is pardonable to observe the result with complacency. Immortal का मतलब क्या होता है? लिविंग फॉर एवर, जो चीज़ हमेशा जिंदा रहती है, जैसे कि गॉड, भगवान हम सबके बीच में हमेशा जिंदा रहेंगे, यानी हम उनको हमेशा उनकी पूजा करेंगे। पार्डनेबल का मतलब क्या होता है? अंडरस्टैंडेबल, जब आप किसी चीज़ को समझ पा रहे हो तो that is pardonable. तो ऑथर कहते हैं यहाँ पे कि मैं ऐसा आदमी हूँ नहीं कि मुझे किसी से रिवेंज लेना है या बदला लेना है, लेकिन फिर भी जब भगवान कोई मैटर या कोई मामला अपने जब हाथ में लेते हैं ना, कोई मैटर जब भगवान अपने हाथ में ले लेते हैं तो उसमें कोई क्षमा, कोई माफ़ी नहीं है, उसमें किसी को कोई क्षमा नहीं मिलेगी। और इसी चीज़ का जो रिजल्ट है जो रिजल्ट जितने 20 साल पहले इस लेडी ने मेरे साथ किया था, मुझे लिटरली भिखारी बना दिया था उस दिन, कहता है उस चीज़ का रिजल्ट मैंने आज ऑब्जर्व किया और मुझे कंप्लेसेंसी हुई, यानी फीलिंग ऑफ सेल्फ सेटिस्फैक्शन, मुझे सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिल गया आज, यानी मैं संतुष्ट हो गया आज कि मेरा आज बदला पूरा हुआ। तो ऐसा क्या हुआ कि जो इसका बदला पूरा हुआ? Today she weighs 21 stone. आज जब मैं इसको 20 साल बाद इस प्ले में देख रहा हूँ तो इसका वेट कितना है? 21 स्टोन। और अगर 21 स्टोन को आप किलोग्राम्स में कन्वर्ट करोगे तो कितना होता है? 133.356 इन किलोग्राम्स। तो आज ये लेडी का वेट कितना है? 133.356 किलोग्राम्स है। तो ऑथर कहते हैं आज ये मोटी हो गई, अच्छा है, जो हमेशा यही बोलती रहती थी कि लंच में सिर्फ वन थिंग खाओ, वन थिंग खाओ, और इतना खा के निकलती बनी, तो अच्छा है आज मेरा बदला पूरा हुआ, ये मोटी हो गई, मेरा बदला पूरा हुआ, मुझे तो आज सेटिस्फैक्शन फाइनली मिल गया, भगवान ने इसको अच्छी दिखाई। So this was all your story. I hope ये शॉर्ट एंड सिंपल स्वीट सी स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो आप गूगल पे जाइए और हमारी वेबसाइट का नाम डालिए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का आपको एक पेज मिलेगा जहाँ पे woven words, हॉर्नबिल, स्नैपशॉट सबके अलग-अलग ऑप्शंस हैं। तो ये woven words का अगर ऑप्शन है और इसके वीडियोस आपको देखने तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो उस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.